हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर के हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोग एक छोटा सा मास्क नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए हमारे देश के लिए बदे दो सिंग्रीट दीजेगा है है दो रजनी कंदालल तुलसी के साथ है दो रजनी गंदा तुलसी भी देजिए अ अधिश्क्रीज आजाओ ना और पांच मिनट के लिए कुछ नहीं है अधि कोरोना तो नहरा काने के लिए कुछ नहीं है प्लीज समझो ना पांच मिनट के लिए भाइया दो माक्स भी देख्या अरे यार फाल्टो का दस रुपर हम कहा है बरबाद करें अरे यार अब लगे तुम भी अपना थेटिस जाड़ने हम लग जबांग चो रहे हैं यार कुछ नहीं हो गार तुम भी मत डरो भाईया डरना चाहिए और आप भी डरिये हमको डरने बोलता है डरते जो हम अपने बाप से भी नहीं नहीं पिसको पैटा कर लिया तुम पहचानता रही है मेरे को बोड़े नहीं चाहिए मास बाब प्ल पहचानते हो मेरे को इंडियन आर्मी तुमको कोई पहचाने ना पहचाने हम लोगो सब पहचानता है बाबु सुनो ब्रेक अप कर लो लेकिन इस साल इस लड़के से तो मिलने बिलकुल मत आना इतने प्यार से ये दुकान वाले भाईया मास्क के लिए पूछ रहे हैं तो ये बाईया अगर जान बचाने के लिए 5 रुपय का मास्क दे रहे हैं तो बड़े चौड़े हो रहे हु इन पे ही 5 रुपया वेस्ट हो रहा है तुमारा ना मास्क खरीद के और ये दिन बर जो 1000 रुपय का नशा करते हो उससे अपने परिवार पर एसान कर रहे हो क्या और आपने देश में अगर लोग बोलने से सुधर जाते ना तब तो बात ही कुछ और होती लिप्स्टिक खराब हो जाएगी ना तो फिर भी चलेगा लेकिन अगर जिंदगी खराब होगी ना तो दुबार लिप्स्टिक लगाने के लाइक नहीं रहोगी अब साहर बात समझ में आगे होगी कि मास्क लगाना क्यों जरूरी है चलो आओ तुम लोग को कुछ दिखाता हूं कि क्या यह संसान घाड इस महमारी से जो भी मर रहे है ना उनको समसान घाड तक नसीब नहीं हो रहा है उनके परिवार वाले उनका अंतिम दर्सन तक नहीं कर पा रहे हैं समसान घाड तो छोड़ो उनका अंतिम दा संसकार तक नहीं हो पा रहा है उनके बॉडियों को तुम्हें भी पता होगा कि जैसे तैसे करके डिस्पोज कर दिया जा रहा है हटा दिया जा रहा है इतना सब जानने के बाद भी तुम ल परिवार वालों का तो सोचो जिन्होंने पता नहीं कितनी मुश्किले जहल करके तुम लोगों को बड़ा किया है। हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर के हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोग एक छोटा सा मास्क नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए हमारे देश के लिए आज इस मामारी के लिए आपका निशानत बस इतना ही कहना चाहेगा कि लापरवाह लोग सुधर जाएए साफधान हो जाएए सतर्क हो जाएए नहीं तो कोई कुछ नहीं कर पाएगा ये सरकार भी नहीं आपके ही जान को सिर्फ खत्रा नहीं है यार आपके लापरवाही के विज़े से कई लोग के जान को खत्रा है और ऐसा मत होने दीजिए और अगर आपको सच में खुद से और इस देश से प्यार है ना तो इस वीडियो को आग की तरह फैला दीजेगा क्योंकि हर इंदुस्तानी तक हर किसी तक यह वीडियो पहुंचना बहुत ही ज़रूरी है जाहिंद